पिछले महीने मैं और मेरी टीम डिस्कस कर रहे थे कुछ ऐसी एक्सरसाइजेज जो हमारे फोकस को, कंसंट्रेशन को, मेमोरी को इंप्रूव करें। फिर हमने सोचा कि वीडियो बनाने से पहले हम सब एक एक एक्सरसाइज को एक महीने के लिए ट्राई करेंगे और जिस एक्सरसाइज से सबसे बढ़िया रिजल्ट आया, जो सबसे ज्यादा इफेक्टिव होगी, वो एक्सरसाइजेज आपके साथ शेयर करेंगे। सो इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं तीन ट्राइड एंड टेस्टेड एक्सरसाइजेज जो आपके फोकस को, आपकी कंसंट्रेशन को इंप्रूव करेंगी। और इन तीनों एक्सरसाइजेज की खास बात क्या है? खास बात यह है कि ये साइंटिफिक है, ये सिंपल है, ये कभी भी कर सकते हो और आप जितना टाइम चाहो उतना कर सकते हो। आपके पास कम टाइम है, कम टाइम के लिए कर लो, ज्यादा टाइम है, ज्यादा टाइम के लिए कर लो, जितना टाइम दोगे उतना फायदा लोगे। तो पहली एक्सरसाइज जो कि शेखर ने ट्राई करी, उसमें आपको करना क्या है, अपने लेफ्ट हैंड को इस तरह से बंद करके सिर्फ अंगूठे को बाहर निकालें। अब इस तरह से अपने राइट हैंड को बंद करके अपनी सबसे छोटी वाली उंगली को बाहर निकालें। अब शुरू होता है खेल। अब आपको अपने लेफ्ट हैंड के अंगूठे को अंदर करना है और छोटी फिंगर को बाहर करना है। अब राइट हैंड की छोटी फिंगर को अंदर करना है और अंगूठे को बाहर निकालना है। अब एक बार फिर से आप लेफ्ट हैंड के थंब को निकालो और छोटी फिंगर को बंद करो। अब राइट हैंड का जो थंब है उसको अंदर करके बंद करके राइट हैंड की छोटी फिंगर को बाहर निकालो। अब सवाल आता है कि इस एक्सरसाइज को करने से होगा क्या? होता क्या है, जब आप इस एक्सरसाइज को करते हो तो आपका दिमाग तेजी से चलना शुरू हो जाता है, क्योंकि आप एक तालमेल बनाने की कोशिश कर रहे हो, आप एक कोऑर्डिनेशन बनाने की कोशिश करते हो। जैसे आप अपनी स्पीड इंक्रीज करते हो, उसको अडेप्ट करते हो, आपका ब्रेन पैटर्न्स फॉर्म करता है कैसे इस चीज को तेजी से करना है, कैसे कंफ्यूजन अवॉइड किए बिना ये कोऑर्डिनेशन करेक्ट करनी है। इस सब प्रोसेस में आपके न्यूरल पाथवेज स्ट्रांग होते हैं, मजबूत होते हैं, जिसकी वजह से आपका फोकस, आपकी कंसंट्रेशन इंप्रूव होती है। जैसे एक चाकू की धार तेज होती है, इस एक्सरसाइज से आप अपने ब्रेन की धार, मेमोरी, फोकस, कंसंट्रेशन इंप्रूव करते हो। ऑफ कोर्स के शुरू शुरू में दिक्कत होगी, प्रॉब्लम होगी, तभी तो आपका ब्रेन पैटर्न्स को समझेगा, पैटर्न्स को फॉलो करेगा और शार्प होगा। तो शुरू में गलती होती है तो बार बार करो, तब तक करो जब तक आप एक मिनट तक बिना गलती के ना कर सको। किसी भी काम करने से पहले शेखर ने जब इसको ट्राई किया तो उसने उस काम में ज्यादा फोकस महसूस किया। अब आते हैं अपनी दूसरी एक्सरसाइज पे। ये घड़ी जो मैं लेफ्ट हैंड में पहनता हूं, पिछले एक महीने में मैंने कई दिन राइट हैंड में पहनी है। मैं कॉफी हमेशा राइट हैंड से पीता हूं, लेकिन पिछले एक महीने में कई दिनों में मैंने कॉफी लेफ्ट हैंड से पी है। ये मैं आपको क्यों कह रहा हूं, आप भी ट्राई करो। अपने मोबाइल अगर जनरली राइट हैंड में पकड़ा हुआ है इस टाइम पे तो लेफ्ट हैंड में पकड़ो, अगर लेफ्ट में पकड़ा है तो राइट में पकड़ो। जो काम आप राइट हैंड से करते हो कुछ दिन लेफ्ट हैंड से करके देखो। सुबह उठ के ब्रश करते हो राइट हैंड से, लेफ्ट हैंड से करके देखो। चाय पीते हो राइट हैंड से, लेफ्ट हैंड से करके देखो। हैंकी अगर लेफ्ट पॉकेट में रखते हो तो राइट में रखो, घड़ी अगर राइट में डालते हो तो लेफ्ट में डालो। ये क्यों करना है रिवर्स? आपने घर में कई बार देखा होगा कि हमारी मम्मी जो बचा हुआ खाना है उसको फेंकने की जगह उसका कुछ इंटरेस्टिंग बना के यूज कर लेती है। वो ऐसा क्यों करती है? ये एक स्मार्ट तरीका है रिसोर्सेज की मैक्सिमम यूज करने का। जब अपने राइट हैंड वाले काम आप अचानक लेफ्ट हैंड से करना शुरू कर देते हो तो ब्रेन का वो एरिया जो एक्टिवेटेड नहीं है, जो अलर्ट नहीं है, वो अलर्ट हो जाता है, क्योंकि उसको एक आदत है राइट हैंड से चीजें चलती रहेंगी। अचानक पैटर्न टूटते हैं, अचानक कंडीशनिंग टूटती है, तो ब्रेन के वो एरियाज जो सो रहे होते हैं वो एक्टिवेट हो जाते हैं, वो अलर्ट हो जाते हैं। आपके ब्रेन को नए टास्क मिलते हैं, एक्टिविटीज मिलती हैं, आप अपने ब्रेन की मैक्सिमम यूटिलाइजेशन तक पहुंच पाते हो, अपने इस इंपॉर्टेंट रिसोर्स को यूज कर पाते हो, जिससे आपकी मेमोरी, आपकी कंसंट्रेशन, आपकी इंटेलिजेंस बढ़ती है। बहुत लोग जो इस चीज की प्रैक्टिस करते हैं ना, वो कुछ कुछ दिन बाद बदलते रहते हैं। जैसे कुछ दिन हैंकी राइट हैंड में रखा, राइट पॉकेट में रखा, जैसे ही माइंड को आदत पड़ी बदल दिया लेफ्ट पॉकेट में। कुछ दिन घड़ी लेफ्ट में लगाई, जैसे माइंड को आदत पड़ी घड़ी राइट हैंड में। आप भी ट्राई करो ना। थर्ड पॉइंट पे जाने से पहले अपने उल्टे हाथ से चैनल को सब्सक्राइब करो अगर अभी तक किया नहीं। चलते हैं थर्ड पॉइंट पे। अब तीसरा पॉइंट जो है ना, वो आपके दिमाग को मजबूर कर देगा नया न्यूरल पाथवे इस्तेमाल करने के लिए, और इसके पीछे की साइंस भी मैं एक्सप्लेन करूंगा। ये पॉइंट संकेत ने ट्राई किया, उसको बहुत इफेक्टिव लगा, और अगर आपने मूवी देखी है अंधाधुन तो आप भी इससे रिलेट कर पाओगे। तो तीसरी एक्सरसाइज जो है वो है कभी-कभी आंखें बंद करके कुछ चीजों को ट्राई करना। जैसे कि आंख बंद करके मैं आपके लिए इस बोर्ड पे मैसेज लिख सकता हूं, बिना आंखें खोले बिना देखे स्विच ऑन या ऑफ कर सकता हूं। आप देखो कि क्या ऐसे छोटे-छोटे कोई रोज के काम है जो आप आंखें बंद करके ट्राई कर सकते हो। ऑफ कोर्स ये चीजें सड़क पे या रिस्क लेके नहीं करनी। अपनी कपड़ों को अलमीरा में रखना आंखें बंद करके, बालों में कंघी करना आंखें बंद करके, एक कमरे से अपने बेडरूम से किचन तक जाना आंखें बंद करके, जहां भी आपको रिस्क ना लगे कुछ छोटे-छोटे काम, फोन में कुछ करना, मैथ्स का कोई फॉर्मूला लिखना आंखें बंद करके। संकेत का ही एक्सपीरियंस था कि जब भी उसका माइंड थोड़ा लेजी हो रहा था, थोड़ा डल हो रहा था, उसने इस चीज को ट्राई किया, उसने रियलाइज किया कि उसका माइंड अलर्ट है, एक्टिव है। इसके पीछे साइंस है, इसके पीछे रीजन है। जब आपकी आंखें बंद, आप देख नहीं रहे, तो आपका माइंड पूरी तरह से अलर्ट होता है, एक्टिव होता है। आपका कान, आपका दिमाग, आपके बाकी सेंसेस पूरी तरह से एक्टिव हो जाते हैं उस चीज को करने के लिए। मतलब आपकी आंखों का काम आपके बाकी सारे सेंसेस करने की कोशिश करते हैं। आपने देखा होगा बहुत सारे लोग जो ब्लाइंड होते हैं वो बहुत क्रिएटिव होते हैं। अगर वो इंस्ट्रूमेंट में जाए तो बहुत शानदार इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं, अगर सिंगिंग में जाए बहुत बढ़िया गाते हैं। अंधाधुन में भी तो आयुष्मान खुराना यही कर रहा होता है, ब्लाइंड होकर अपने म्यूजिक को इंप्रूव करने की कोशिश करता है, because focus concentration improve होती है। आपको मैं ब्लाइंड होने के लिए नहीं कह रहा, लेकिन इसको एक्सरसाइज समझ के कभी-कभी ट्राई कर सकते हो, कुछ इंपॉर्टेंट करने से पहले, पढ़ाई करने से पहले, और एक्सपीरियंस करके देखो, ट्राई करके देखो, रिजल्ट्स आए तो जरूर बताना। अगर इस तरह की और वीडियोस और टिप्स आपको चाहिए तो कमेंट्स में बता देना, बंदा सेवा में हाजिर है। दिल से दुआएं आप सबके लिए, खुश रहिए, खुशियां बांटते रहिए। I love you all.